आप सभी को प्रणाम, मैं राजन सिंह। आज का जो विषय है मधुबन के बिसेन मल्ल, पडरौना के गहरवार, महावत खान के साथ जो संबंधित राजपूत का एक सामाजिक समूह के रूप में उभार और बिसेन मल्ल, गहरवार और राजपूत की आबादी मल्ल सैथवार क्षत्रिय आबादी के साथ ब्रिटिश भारत की जनगणना में एक साथ गिनती। राजा बोधमल्ल उर्फ सलेम जो थे, जो जिनका धर्म परिवर्तन हो गया था, धर्म परिवर्तन से उपजी परिस्थितियों के बाद मधुबन के बिसेन मल्ल और उनके साथ खड़े अन्य बिसेन मल्लों का मझौली के बिसेन मल्ल और अन्य बिसेन मल्लों से पारिवारिक रिश्ते टूट गए। मझौली से मधुबर, गोंडा, प्रतापगढ़ ये सब मझौली के राज परिवार द्वारा इन सभी परिवारों का राजनीतिक और मल्ल सैथवार सामाजिक पृथ्वीकरण किया गया। यह कहकर यहाँ ध्यान ध्यान देने की बात यह है कि मधुबन क्षेत्र में पावा से संबंधित मल्ल उपनामधारी आबादी बौद्ध काल से ही रहती थी। सन सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी के आसपास दनऊ राय के शासनकाल में पड़रौना के गहरवार, जो मधुबन के बिसेन मल्लों के नज़दीकी रिश्तेदार थे और जिनके पूर्वज राय नत्थ राय ने राजा बोधमल की सहायता करने से मना कर दिया था, जिनकी आर्थिक स्थिति खराब हो गई थी। बदली आर्थिक परिस्थितियों में गहरवारों को भी मझौली परिवारों के गुस्से का सामना करना पड़ा। इस तरह मधुबन और पड़रौना के परिवारों का मुख्य धारा के क्षत्रिय राजपूत परिवारों से पूरी तरह अलगाव हो गया। उसके पहले यह सभी मुख्य धारा के ही थे। महावत खान से संबंधित सभी राजपूत परिवार पहले से सिर्फ आपस में ही सामाजिक संबंध बनाते थे। बदली परिस्थितियों में मधुबन के विसेनमल्लों, पड़रौना के गहरवारों और महावत खान से संबंधित राजपूत परिवारों ने आपस में सामाजिक संबंध स्थापित कर लिया। जैसे गहरवार, विसेन मल्ल और तमाम जो जितने भी राजपूत परिवार थे, जिनकी गिनती मल्ल सैथवार कहकर होने लगी। राजा सलेम से जुड़ी घटना के लगभग डेढ़ सौ साल बाद तक समाज में तीनों आबादियों बिसेन मल्ल, गहरवार और राजपूत को धीरे धीरे मल्ल सैथवार ही माना जाने लगा। ब्रिटिश भारत की पहली जनगणना जो सन अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में उत्तरी पश्चिमी प्रांतों में पूरी हुई, जिनमें इन तीनों आबादियों की गणना प्राचीन मल्ल सैंथवारों क्षत्रिय मतलब सैथवार क्षत्रिय के साथ की गई। इसके साथ ही समूची आबादी को खेतिहर जातियों के समतुल्य दर्ज किया गया, जिसके प्रमुख कारण अधिकतर आबादी का आजीविका के लिए खेती पर निर्भर रहना, परंपरावादी या ब्राह्मण धर्म मानने वाले क्षत्रियों के वंशजों के साथ सामाजिक संबंध न होना और अधिकतर ब्राह्मणों द्वारा उन्हें क्षत्रियों से एक स्थान नीचे मानना था।
क्योंकि आपको तो पता ही होगा, अगर वीडियो सही से देखे होंगे तो इनमें से कौन आपका बहिष्कार सबसे ज़्यादा किया है। धन्यवाद। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा और सभी भाइयों तक तो पहुंचाइएगा।